Hello friends, welcome in the perfect physio tutorial YouTube channel. मैं भुवनेश्वर और आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू टॉपिक urinary incontinence. जो टर्म urinary incontinence है, इनकॉन्टिनेंस टर्म का मतलब होता है the ability to control the passage. Passage को कंट्रोल करने की जो एबिलिटी होती है वो लॉस हो जाती है, तो इस टर्म का मतलब होता है इनकॉन्टिनेंस। यहाँ हम बात कर रहे हैं urinary incontinence की, means the inability to control the passage of the urine. Urine के कंट्रोल का जो पैसेज है वो इनेबल हो जाता है, उसमें लॉस हो जाता है, डिसफंक्शन हो जाता है, तो उससे हम urinary incontinence बोलते हैं। Urinary incontinence the involuntary loss of bladder control and general bladder weakness. इसमें क्या होता है, ब्लैडर का जो कंट्रोल है वो इनवॉलेंट्री लॉस हो जाता है। जनरली हम बोलें तो ब्लैडर की वीकनेस की वजह से। This can be this can range from an occasional leakage of urine to a complete inability to hold any urine. इससे क्या होता है कि जो यूरिन को होल्ड करने की ब्लैडर की कैपेसिटी होती है वो धीरे-धीरे लॉस हो जाती है, कम हो जाती है, जिसकी वजह से यूरिन का लीकेज होता रहता है। Incontinence is most common among elderly. जो एल्डरली पर्सन होते हैं उनमें इनकॉन्टिनेंस जो है कॉमन हमें देखने को मिलता है। Women are more likely than men to have urinary incontinence. और वोमेन में ज़्यादातर इनकॉन्टिनेंस हमें देखने को मिलता है इन कंपेयर टू मैन में। अब अगर हम बात करें कि चिल्ड्रन में और इन्फेंट में, तो उसमें जो है उसमें भी ऐसी चीज़ें होती हैं, उनमें भी कंट्रोल नहीं होता है ब्लैडर पर उतना, पर उससे हम इनकॉन्टिनेंस में जो है काउंट नहीं करते हैं। अब अगर हम जैसा कि आपको इमेज में दिखाएं तो ये हमारा यूरिन है जो कि ब्लैडर में फिल है, ये हमारा यूरेटर है और ये देखिए यूरेथ्रा है और ये यूरिनरी इन्फेक्टर है, इंस्पेक्टर है जो कि हमारे यूरिन को जो है कंट्रोल करता है, कब जो है निकलना है, कब जो है रोक के रखना है, ये है। तो urinary incontinence by bladder hyper activity, bladder के हाइपर एक्टिविटी की वजह से भी urinary incontinence हो सकता है। और वैसे बहुत सारे रीजंस हैं जो कि अभी हम एक एक करके देखेंगे। अब अगर हम बात करें कि कौन-कौन से रिस्क फैक्टर हैं या Etiology है urinary incontinence की, तो सबसे पहले रेस्ट, बेड रेस्ट जो है एक रिस्क फैक्टर है। एग्जाम्पल के टाइम पर रिकवरिंग फ्रॉम the surgery, जब पेशेंट की सर्जरी हुई होती है उस कंडीशन में जो है urinary incontinence होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो ये कंडीशन हमारी हो सकती है। अब अगर हम बात करें कि increase urine amount like with poorly controlled diabetes mellitus, diabetes का मोस्ट कॉमनली सिम्टम्स है, जैसे कि डायबिटीज़ की थ्री सिम्टम्स मोस्ट कॉमनली देखने को मिलते हैं, पीपीपी मीन्स पॉलीडिप्सिया, पॉलीयूरिया और पॉलीफेजिया। तो जो पॉलीयूरिया होता है वो अगर ये है तो इसमें भी देखने को मिलते हैं। अगर कोई अल्कोहलिक पर्सन है तो उसमें भी, अगर ओवर एक्टिव ब्लैडर है तो उनमें भी मेंटल कन्फ्यूजन, प्रेगनेंसी, इन सब कंडीशंस जो है एक तरह के रिस्क फैक्टर हैं जिन्हें, जिनमें हमें देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ प्रो, प्रोस्टेट ग्लैंड का अगर इन्फेक्शन है या इन्फ्लामेशन हो गया है तो भी जो कंट्रोल है यूरिनरी ब्लैडर पर वो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से हमें urinary incontinence देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ stool impact from severe constipation causing pressure on the bladder. ऐसा भी होता है कि अगर किसी पर्सन को काफ़ी दिनों से कॉन्स्टिपेशन है और बना रहता है सीवियरली, तो इसकी वजह से ब्लैडर पर एक प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से urinary incontinence होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की या इन्फ्लामेशन की, तो ये भी एक रीजन हो सकता है। साथ ही साथ जो ओवरवेटेड पर्सन होते हैं, जो वेट जिनमें ज़्यादा होता है, ओबेसिटी होती है, वेट गेन करते हैं, उनमें भी दिक्कत हो सकती है। जैसे कि पॉलीयूरिया के बारे में हमने बता ही दिया था कि डायबिटीज कंडीशन में हो सकता है। साथ ही साथ अगर कोई कैफीन ले रहा है या कोका ले रहा है बेवरेज या, तो ये भी स्टिमुलेट करते हैं ब्लैडर को। साथ ही साथ जो कुछ सर्टन मेडिकेशंस हैं, मेडिसिन्स हैं, जो जैसे सच है डायूरेटिक्स है, एंटी डिप्रेसेंट है, ट्रांक्विलाइजर्स है, एंटी हिस्टामिन्स हैं, जो जो कि हम एलर्जी में मोस्टली यूज करते हैं, तो ये सारी मेडिसिन्स की वजह से भी होने के चांसेस होते हैं। कुछ डिजीजेज हैं, मेंटल डिजीज जैसे मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, एल्जाइमर डिजीज़ है, पार्किंसंस डिजीज़ है, तो इसकी वजह से भी जो है urinary incontinence होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि जो कंट्रोल है ब्लैडर का कंट्रोल है यूरिनरी ब्लैडर का, वो जो है लॉस हो जाता है। साथ ही साथ stroke and spinal cord injury में भी ये दिक्कतें आती हैं। अगर हम बात करें और कॉजेज की, तो उसमें जैसे ब्लैडर कैंसर, कुछ लोग को ब्लैडर कैंसर अगर हो जाता है तो उनमें भी चांसेस होते हैं। ब्लैडर स्पाज्म हो जाता है तो उसमें भी दिक्कत आती है। साथ ही साथ जो लोग डिप्रेशन में ज़्यादातर होते हैं उनको भी यूरिन पास आउट करने में प्रॉब्लम होती है, मीन्स इसका लीकेज होता रहता है यूरिन का। साथ ही साथ लार्ज प्रोस्टेट इन मेन, जैसे कि हमने बताया था ना, पोस्टेट प्रोस्टेट ग्लैंड का इन्फ्लामेशन इन्फेक्शन होने की वजह से उसके साइज जो है इंक्रीज हो जाते हैं, तो उनमें भी दिक्कतें आती हैं। साथ ही साथ नर्व और muscle damage after pelvic radiation, pelvic की अगर रेडिएशन हुई है तो उसमें मसल और नर्व के चांसेस डैमेज होने के चांसेस होते हैं, उसका एक रीजन हो सकता है। साथ ही साथ पेल्विक प्रोलेप्स इन वुमेन, जब प्रेगनेंसी के टाइम वुमेन का पेल्विक जो है प्रोलेप्स कर जाता है, नॉर्मली भी थोड़ा बहुत होता है इन कंपेयर टू मेन, तो उसकी वजह से भी चांसेस होते हैं। साथ ही साथ problem with the structure of the urinary tract, जो यूरिन का ट्रैक है, यूरिनरी ट्रैक है, उसमें अगर स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरल कोई प्रॉब्लम आ गई है तो उसकी वजह से हो सकता है। साथ ही साथ जो मोस्ट कॉमनली काजेज है वीकनेस ऑफ the sphincter, जो स्फिंक्टर है जो उसे कंट्रोल करता है, अगर उसमें ही वीकनेस आ गई है तो ये हो सकता है। अब अगर हम बात करें कौन-कौन से टाइप्स होते हैं इनकॉन्टिनेंस के, तो ये जो है मेनली जो इसका है क्लासिफिकेशन टाइप्स है जो Etiology के बेसिस पर है। स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस मीन्स स्ट्रेस की वजह से, अर्ज incontinence, reflex incontinence, reflex की वजह से, रेफ्लेक्स का जो कंट्रोल है, जो हमारी डिट्रूसर मसल्स होती हैं, यूरिनरी ब्लैडर की जो मसल्स होती हैं, उनमें अगर रेफ्लेक्स टाइम टू टाइम नहीं आ पा रहा है, उनमें मतलब कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन नहीं हो पा रहा है, तो उसकी वजह से भी एक रीजन हो सकता है urinary incontinence का। साथ ही साथ ओवरफ्लो इनकॉन्टिनेंस, ओवरफ्लो होने की वजह से हो सकता है, या फिर सर्जरी या ट्रॉमा के बाद जो है इनकॉन्टिनेंस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब अगर हम बात करें, जैसे कि आपको इमेज में दिख रहा है कि देखो यहाँ हमारा ब्लैडर पूरी तरह से फिल नहीं है, पर स्फिंक्टर की ओपनिंग की वजह से जो पेल्विक फ्लोर में रिफ्लेक्स आ रहे हैं, पेल्विक फ्लोर जो है हमारा रिलैक्स हो जा रहा है, रिफ्लेक्स नहीं आ रहा है अच्छे से, इसकी वजह से स्फिंक्टर ओपन है और यूरिन जो है यूरेथ्रा के थ्रू लीकेज हो रहा है, लीक कर रहा है। तो ये हमारा लीकेज इसमें दिखाया गया है इस वाले इमेज में। अगर हम बात करें ओवरहेल्मिंग अर्ज टू यूरिनेट, तो इसमें क्या होता है कि इसमें भी देखिए जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर है वो पूरी तरह से फिल नहीं है, पर जो इनवॉलेंट्री ब्लैडर मसल्स हैं उनमें कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट्स हो रहा है, इसकी वजह से जो है यूरिन पास आउट हो रहा है, जबकि यूरिनरी ब्लैडर हमारा फिल नहीं। तो ये अब अगर हम बात करें क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की, तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि इसमें जो हमारा ब्लैडर होता है, यूरिनरी ब्लैडर, उस पर कंट्रोल नहीं होता है, तो यूरिन लीक करता रहता है, तो लीकेज ऑफ यूरिन ये एक हो ही सकता है। साथ ही साथ कुछ सेंसरी और इमोशनल साइंस हैं, उसके बारे में देखेंगे। तो इसमें क्या है, odour of urine or faeces in the room. तो अगर ये देखें तो रूम में हमें इसके आर्डर मिलेंगे, इसमें हमें मिलेगी यूरिन के। अगर हमें यूरिनरी ब्लैडर इनकॉन्टिनेंस है तो, अगर हमें केवल बॉवेल इनकॉन्टिनेंस है तो हमें फीसेस की स्मेल देखने को मिलेगी। साथ ही साथ soiling of undergarment or bed linens, जो अंडरगारमेंट हैं या बेड लाइन्सेस हैं उनमें जो है हमें सॉइलिंग देखने को मिलेगी। साथ ही साथ irritation of perineal area, perineal area में इरिटेशन फील होगा, तो ये रीजन हो सकता है। साथ ही साथ accident while engaged in physical activity, sneezing, laughing, अगर ऐसा कुछ हम करते हैं तो उसमें हमें देखने को मिलेगा। साथ ही साथ तो ये हमारे सेंसरी साइंस हैं जो हमें से, से, सेंस लगाने से पता चलती हैं। अगर हम इमोशनल साइन की बात करें तो उसमें एंगर आ सकता है, decline in social activity, desired for attention, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं।
अब हम बात करते हैं कि डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन कैसे कर सकते हैं कि किसी को urinary incontinence कि नहीं है, तो बहुत सारे चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम कर सकते हैं, जैसे कि यूरिनो यूरिन यूरिन एनालिसिस कर सकते हैं, यूरिन कल्चर के माध्यम से भी पता कर सकते हैं, रेजिडुअल यूरिन मेजरमेंट के कुछ ऐसे मेथड हैं जो डायरेक्ट है, कुछ इनडायरेक्ट हैं, दोनों मिला के इसमें है। तो रेजिडुअल यूरिन मेजरमेंट के थ्रू कर सकते हैं, वेजाइनल एंड एनल एग्जामिनेशन के थ्रू कर सकते हैं, यूरोडायनेमिक स्टडीज कर सक करके कर सकते हैं, साथ ही साथ सीरम इलेक्ट्रोलाइट, कैल्शियम लेवल, साथ ही साथ क्रिएटिनिन लेवल, इस, इसको चेक करने के बाद भी पता कर सकते हैं, स्पाइनल एमआरआई कर सकते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी कर सकते हैं। ये सारे ट्रीटमेंट जैसा कि अभी हमने Etiology पढ़ा था, किस Etiology की वजह से हो रहा है, उसके बेसिस पर हम डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन करेंगे। साथ ही साथ हम सिस्टोयूरेथ्रोग्राफी भी कर सकते हैं, इंट्रावेनस पाइलोग्राफी ग्राफी भी कर सकते हैं, आईवीपी से बोलते हैं, या फ्लूरोस्कोपी भी कर सकते हैं, वीडियो यूरोडायनेमिक डायनेमिक्स देख सकते हैं, साथ ही साथ यूरोफ्लोमेट्री कर सकते हैं, सिस्टोमीटर से भी चेक कर सकते हैं, साथ ही साथ cystometer and urethral pressure profilometry एक प्रोसीजर है, उसके थ्रू कर सकते हैं। और मसल की वीकनेस अगर मान लीजिए हमारे है, जो हमारे इंस्पेक्टर है उसकी मसल की वीकनेस, तो इसके लिए हम ईएमजी से भी चेक कर सकते हैं। तो ये सारे डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन के मेजर्स हैं। अब अगर हम मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट में जैसा कि हम हमें दिख रहा है इमेज में, पहला है Behavioural technique. Behavioural technique में हम क्या करेंगे, पेशेंट को जो है वो ब्लैडर कंट्रोल टेक्निक जो है सिखाएंगे, साथ ही साथ शेड्यूल टॉयलेट ट्रिप, और एक शेड्यूल बना देंगे कि आपको इस इस टाइम पर टॉयलेट जाना है, जिसकी वजह से जो लीकेज, जैसे कि मान लीजिए हम बोल दिए कि आपको दो दो घंटे पर जाना है, तो टू आवर के बाद जब जाना होगा तो वो लीकेज का अमाउंट जो है, जैसे थोड़ा सा यूरिन इकट्ठा होगा यूरिन ब्लैडर में, कि वो, वो पास आउट कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह से शेड्यूल बना देना है। साथ ही साथ बायो फीडबैक देखना है और इसमें Physiotherapy की भी हेल्प लेनी है, जिसके बारे में भी हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। मीन्स pelvic floor muscle की एक्सरसाइज करवानी है, फ्लूइड एंड डाइट मैनेजमेंट पर भी ध्यान देना है। अब अगर हम Drug therapy की बात करें तो Drug therapy में क्या है कि जैसे कि हमारी एंटीकोलिनर्जिक एजेंट्स हैं, इसमें भी सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट के बेसिस पर हम देंगे, जैसे सिम्टम्स होगा उसके बेसिस पर। साथ ही साथ एंटी स्पाज्मोडिक एजेंट हम दे सकते हैं, स्पाज्म वगैरह है तो टॉपिकल एस्ट्रोजन दे सकते हैं अगर नीड है तो फीमेल्स में, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट दे सकते हैं, अल्फा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर दे सकते हैं, अल्फा एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट भी दे सकते हैं। तो ये सारे हमारे ड्रग्स हैं कुछ जिनको हम दे सकते हैं। अब अगर हम medical devices की बात करें तो यूरेथ्रल इंसर्ट कर सकते हैं, पेराया है, पेसारीज, कैथेटर्स, ये सारी हम यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ clamp and compression ring for man के लिए यूज कर सकते हैं। और इसमें कुछ एक मॉडलिटी यूज करते हैं जो Physiotherapy में यूज होता है, इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन डिवाइसेस जो है इसका भी हम यूज कर सकते हैं।
अब हम बात करते हैं सर्जिकल प्रोसीजर की। सर्जिकली हम कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं urinary incontinence की। तो सबसे पहले आर्टिफिशियल यूरिनरी इंसेक्टर जो है हम प्लांट कर सकते हैं, स्लिंग प्रोसीजर्स का अप्लाई कर सकते हैं, ब्लैडर नेक सस्पेंशन का यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ लैप्रोस्कोपिक ब्लैडर सस्पेंशन प्रोसीजर का भी यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ रेट्रो पब्लिक का कोल्पो कोल्पो सस्पेंशन का यूज कर सकते हैं, ब्लैडर ऑगमेंटेशन का यूज कर सकते हैं, न्यूरो मॉड्यूलेशन का भी यूज कर सकते हैं। तो ये हमारे कुछ सर्जिकल प्रोसीजर हैं। अब हम बात करते हैं Physiotherapy management की। तो Physiotherapy management से पहले Physiotherapy असेसमेंट हम समझ लेंगे कि कैसे Physiotherapy असेसमेंट करेंगे। तो जैसा कि नॉर्मली जो बेसिकली हम हर एक पेशेंट में करते हैं वो तो करेंगे, सब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन लेंगे जिनमें name, age, gender, occupation, chief complain, जो जितनी भी सब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन है वो तो लेंगे ही, हिस्ट्री वगैरह। साथ ही साथ कुछ चीज़ें हम और नोटिस करेंगे, जैसे कि पेल्विक फ्लोर मसल्स के फंक्शन और स्ट्रेंथ को भी चेक करेंगे। तो उसको हमने एक ग्रेड में डिवाइड कर दिया है। अगर जीरो ग्रेड हम देखते हैं, जीरो ग्रेड में है तो नो कॉन्ट्रैक्शन, वन ग्रेड में तो फ्लिकर कॉन्ट्रैक्शन, टू ग्रेड है तो मसल को वो स्क्यूज कर सकता है पर लिफ्ट नहीं कर सकता, थ्री ग्रेड में है तो फेयर स्क्यूज कर सकता है, डेफिनेट लिफ्ट कर सकता है, फोर ग्रेड है तो गुड स्क्वीज कर सकता है विद लिफ्ट के साथ, और अगर फिफ्थ ग्रेड है तो स्ट्रांग स्क्वीज के साथ लिफ्टिंग कर सकता है। तो ये चेक करेंगे। साथ ही साथ हम जो है पल्पेशन करके भी चेक करेंगे। पल्पेशन करके, पल्पेशन को चेक करने के लिए हमारे पास एक न्यू-, न्यूमोनिक्स है, मीन्स परफेक्ट। परफेक्ट का अगर पी देखें तो सबसे पहले हम पावर देखेंगे, देन ई से इंड्योरेंस। इंड्योरेंस में देखेंगे कि टाइम टू टाइम जो है मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन कब कब होता है। मीन्स हम देखेंगे maximum contraction can be sustain, कितनी देर तक सस्टेन रहता है। साथ ही साथ आर मीन्स रिपीटिशन, रिपीटिशन देखेंगे means the number of repetition of a maximum voluntary contraction के साथ। साथ ही साथ एफ मीन्स फास्ट कॉन्ट्रैक्शन, कितना फास्ट कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है, the number of fast contraction means in one second maximal contraction कितना हो सकता है। साथ ही साथ E C T means every contraction time देखेंगे, means remind the therapist to continual, continually, continually overload the muscle activity for strengthening, means muscle की स्ट्रेंथनिंग के लिए कंटिन्यूअली कितना, अ, जो है ओवरलोड हो सकता है। तो ये चीज़ें हम जो है चेक करेंगे। अब हम बात करते हैं पीटी मैनेजमेंट की, कि पीटी मैनेजमेंट क्या करते हैं और असेसमेंट की जो प्रोसीजर लगभग सबके हैं वो सेम रहेंगे, बस यही अलग था। अब पीटी मैनेजमेंट की अगर बात करें तो सबसे पहले पीएफएमटी करवाते हैं, means pelvic floor muscle training करवाते हैं, जिसे हम कैंगल, kegel Exercise के नाम से भी जानते हैं। साथ ही साथ इसमें जो है हम इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन भी देते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि अगर प्री ऑपरेटिव कंडीशन में ऑपरेशन से पहले इसमें क्या करते हैं, तो इसमें keep lung clear of fluid and prevent chest infection को प्रिवेंट करते हैं, और जो इसमें फ्लूइड अगर है तो उसको क्लियर करते हैं। इस साथ ही साथ इसमें चेस्ट फिजियोथेरेपी देते हैं, जैसे ब्रीदिंग एक्सरसाइज, जैसे pursed lip breathing, diaphragmatic breathing, segmental breathing, ये सारी चीज़ें। साथ ही साथ help maintain Muscle tone and promote the return of blood in veins to heart, ये चीज़ भी करते हैं जिससे ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपरली रहे। साथ ही साथ लिम्ब फिजियोथेरेपी भी करवाते हैं, सर्कुलेटरी एक्सरसाइज जिससे कि सर्कुलेशन मेंटेन रहे, बेड मोबिलिटी भी करवाते हैं। अब ये हमारी है kegel Exercise जो कि मोस्ट कॉमनली हम urinary incontinence में यूज करते हैं। तो इसके जो फैक्ट हैं फोर पॉइंट्स हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, commonly prescribed to improve many condition, जैसे टू, इसमें क्या करते हैं, to lift pelvic floor and contract muscle. Pelvic floor को पहले लिफ्ट करना है, देन मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना है। They can be done at any location, at home, office or in car, कहीं भी कर सकते हैं। साथ ही साथ they have been proven effective in reducing urinary incontinence, और ये मोस्टली urinary incontinence जैसे कि हमने पहले ही बताया था फीमेल्स में होता है, इसलिए ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अब अगर हम बात करें पोस्ट ऑपरेटिव कंडीशन में, तो इसमें भी वही जो प्री ऑपरेटिव में करवाए हैं वो कंटिन्यू करेंगे, means clear lung and prevent chest infection को प्रिवेंट करेंगे। Support abdomen with soft pillow and take four to five deep slow breath then one deep cough. पहले डीप स्लो ब्रीथ लेंगे, देन वन डीप कफ लेंगे। साथ ही साथ reduce muscle weakness and pain on the incision side of posterior basal and lower costal breathing, concentrating on the affected side. Means जहाँ पर इंसीजन लगा हुआ है वहाँ की अगर मसल्स वीक है, वहाँ पर पेन हो रहा है, तो वहाँ पर जो है हम उसके अपोजिट साइड में और जिस अफेक्टेड साइड है, जो अफेक्टेड साइड है उस पर कंसंट्रेट होकर के ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो है हम करवाएंगे। साथ ही साथ improve coughing, chest expansion and breathing pattern पर भी हम ध्यान देंगे पेशेंट के। तो ये कुछ एक्सरसाइजेज हैं जो हम करवाएंगे, जिसमें कि ये वाली एक्सरसाइज जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि हम करवाते हैं। साथ ही साथ पेशेंट के एजुकेशन पर ध्यान देंगे और पोस्ट ऑपरेटिव कंडीशन में पॉस्चर पर भी ध्यान देंगे। साथ ही साथ advise patient to continue exercise as thought, और पेशेंट के को हम एडवाइस करेंगे आपको कंटिन्यू एक्सरसाइज करना है। साथ ही साथ improve muscle tone and promote the return of blood in vein to heart, mean circulatory exercise करवाएंगे। साथ ही साथ प्रोग्रेशन फॉर बेड मोबिलिटी के लिए प्रोग्रेशन एक्सरसाइज करवाएंगे। एम्बुलेटरी ट्रेनिंग देंगे पेशेंट को साइट में अराउंड चारों तरफ। पेशेंट एजुकेशन, पॉस्चरल अवेयरनेस के लिए कंटिन्यूली एक्सरसाइज करवाएंगे, थ्री टाइम्स एक्सरसाइज करवाएंगे per day. Avoid heavy weight lifting, बस हैवी वेट लिफ्टिंग जो है उसे हम अवॉइड करवाएंगे बस। This is all about urinary incontinence. Thank you, thank you so much. Please video देखने के बाद ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.